आज हम आपको Divya Satsang के माध्यम से हमेशा कुछ न कुछ अच्छा बता रहे हैं। उसी में एक और प्रश्न का उत्तर हम देंगे जिसने लगभग 200-400 लोगों ने ये प्रश्न किया कि हम दोनों समय ध्यान में बैठते, भजन में बैठते, मंत्र जाप करते हैं, पर चित्त नहीं लगता, मन नहीं लगता। मैं आपको अवगत कराना चाहता हूँ इस विषय से। ये विषय सारी दुनिया का है, सबको परेशानी में रखता है जो अच्छे लोग हैं। दरअसल में मन का जो आंतरिक स्वभाव है, वास्तविक स्वभाव है, वो कहीं न लगने वाला है। मन किसी भी विषय में निरंतर नहीं लगता। आपके भजन में नहीं लगता, मजन भोजन में भी मन नहीं लगता। अच्छा, भोजन तो आदमी की जीवा को रसित करता है और आवश्यकता भी है, पर नहीं लगता भोजन में मन। आदमी भोजन करते समय भी बात करते हैं या मोबाइल उठाते हैं या आवाज़ लगाते हैं या कहीं शरीर में खुजली रही तो खुजली करते हैं। इसका मतलब है कि भोजन की स्थिति में भी आदमी का मन एकाग्र नहीं होता, एक जगह नहीं रहता, भोजन में भी नहीं रहता। उसे कितनी भी अच्छी वस्तु दे दो पर फिर भी वो उसमें बहुत ज़्यादा देर नहीं टिकेगा, थोड़ी देर। भोजन के लिए मन लालायित रहता है, विषय के लिए लालायित रहता है, भोग संभोग के लिए लालायित रहता है, पर बहुत समय तक उसमें भी मन नहीं टिकता है। इसका मतलब सीधा है कि मन का स्वभाव जो है वो स्थिर नहीं है। उसके स्वभाव में निश्चय सत्य है कि वो स्थिर नहीं रहता। इसीलिए किसी जगह पर वर्क करने के लिए सब जगह आस्था की आवश्यकता नहीं है। कहीं-कहीं तो आदमी को केवल पुरुषार्थ करना है, आपका भावना कैसी है, क्या है, उस पर डिपेंड नहीं रहना है। आप केवल वर्क करते हैं तो भी आपको परिणाम आएंगे। गाड़ी चलाते समय गाड़ी में कहाँ ध्यान रहता है ड्राइवर का, चारों तरफ ध्यान रहता है उसका। गाने सुनता है, पब्लिक को देखता है, सवारियों को देखता है और गाड़ी भी चलाता है। तो एक साथ मन हर जगह बदलता है तो भी गाड़ी सफलता से चलाता है। इसका मतलब है कि वो वर्क कर रहा है, कर्म कर रहा है। तो कभी-कभी कर्म का भी फल प्राप्त होता है और मन के साथ करने से कर्म में दिव्यता आ जाती है और वो कर्म बहुत सुंदर तरीके से होता है। इतना फर्क तो पड़ता है। परमात्मा में मन लगता है कि नहीं लगता है, उससे आप परेशान मत रहिए। केवल आप परमात्मा से जुड़े रहिए, क्योंकि आप और आपके मन में फर्क है। हमारी आंखें कहीं लगी हैं और हम नहीं लगे हैं तो कुछ लाभ नहीं मिलेगा। जैसे ही आंखें हटेंगी रूप चला जाएगा। तो आत्मस्वरूप होकर के आपको भगवान के भजन से जुड़ना है।
आपके अभ्यास से ही मन आपके साथ धीरे धीरे हो जाता है और फिर मन भी भगवान के भजन में, ध्यान में, उपासना में लग जाता है। इसीलिए मैं आशा करता हूँ कि कभी भी मन के अधीन होकर या मन के कारण आप अपने भजन को विक्षेप ना करें और उसमें परेशान ना रहें। आप पूरी तरह से आगे जाएंगे, जीतेंगे, परमात्मा की उपलब्धियाँ, उनके गुण धर्म स्वभाव का आपको ज्ञान होगा, आनंद प्राप्त होगा। आप अपनी हट से, जिद से भगवान की उपासना, भजन, ध्यान को करते रहिए। मन के भरोसे मत रहिए, क्योंकि मन चंचलम भाई कृष्णा। भगवान के द्वारा अर्जुन को बताया है कि अर्जुन, मन तो चंचल है, घोड़े के कानों के समान है, हर समय हिलता डुलता रहता है। तो पानी की जैसे स्थिरता कायम नहीं है, ऐसे मन की स्थिरता कायम नहीं है। पानी हवा से हिडोले मारता है, पानी में कोई पक्षी हिलोड़े कर देता है, तो ऐसे मन की गति उसी प्रकार है। तो आप सबको उस चीज़ से दुखी नहीं होना है। आपको नियमित भगवान का उपासना, ध्यान, पूजा जो भी करते हैं नियमित करना है, छोटा या ज़्यादा, बड़ा या कम, सब जो भी करना है करना है, नियमित करना है बस। आपका जो नियम है वही आपके मन को, बुद्धि को भगवान से जोड़ता है। अगर आपका मन कमज़ोर हो गया मन के कारण, तो फिर आपका नियम टूटेगा तो आपका सब कुछ खत्म हो जाएगा। इसलिए मन के अधीन होकर भक्ति नहीं करनी है, मन को अधीन करके भक्ति करनी है। और धीरे धीरे मन अधीन होता है। मन कभी भी किसी के काबू में होता नहीं है। ऋषि मुनि चले गए पर मन को नहीं धारण कर पाए। इसीलिए कभी भी मन लगे न लगे भक्ति में, पर आप भक्ति में लगे रहो, पूजा पाठ में आप लगे रहो। आप बिना मन के भी रोटी खाते हैं तो भी पेट भरता है, दिल लगा के मन लगा के खाते तो भी पेट ही भरता है, और उससे उतना ही आपको रस प्राप्त हो जाएगा या खून बनेगा, हड्डियां बनेंगी। ज़रूरी ये नहीं है कि आपने बहुत मन लगा के भोजन किया है तो आप पहलवान हो जाएंगे, नहीं। भोजन अपना काम करता है। मन लगा के भोजन करने का मतलब होता है कि भोजन करते समय आदमी का ध्यान अगर एकाग्र होता है तो जीभ नहीं कटती, होठ नहीं कटता, और बाल मक्खी उसमें ठीक नज़र आता है, और हम सात्विक तरीके से क्या खाना क्या नहीं खाना वो समझ पाते हैं। और बिना मन के भोजन करने से कभी-कभी जीभ कट जाती है, होठ कट जाता है, या कुछ मुंह में बाल वगैरह चला जाता है। इसीलिए ध्यान लगाकर, मन लगाकर, एकाग्र होकर भोजन की, भजन की बात कही है। पर भजन में आपको कोई किसी प्रकार का नुकसान नहीं है। बिना मन लगाए भी भजन आप करते हैं तो भी आपको उसका परिणाम मिलेगा। धीरे धीरे मन पवित्र होगा, सत्य होगा, और अपने आप ही मन आपके साथ जुड़ जाएगा और आपका कार्य पूरा सिद्धि की ओर बढ़ता चला जाएगा। क्योंकि मन सत्य से शुद्ध होता है। पहले आप सत्य हो जाइए, मन बाद में अपने आप सत्य हो जाएगा। आदमी धीरे धीरे ठंडक को महसूस करता है, बहुत देर तक पानी में बैठा रहता है तब उसकी बॉडी जो है ठंडी हो जाती है, फिर वो नहीं बैठता पानी में, निकल के बाहर आना चाहता है, गर्मी लेना चाहता है, पर एक साथ वो ठंडा नहीं होता है। इसीलिए जैसे पानी में बहुत देर रहने से शरीर कपने लगता है, वैसे ही बहुत देर भजन करने से भी मन आपके साथ होकर आपके जैसा हो जाता है भजनानंदी। पहले मन को मत लगाइए, पहले खुद लगिए, फिर मन आपके साथ आएगा। इसी आशा के साथ आपको ये वीडियो बड़ा पसंद होगा और आप समझ पाएंगे और आपके मन का जो क्लय है, क्लेश है, वो दूर होगा और आप नियमित भगवान का ध्यान उपासना पूजन करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।